तो हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका एक बार फिर से AforArjun क्लासेस में। तो आज हम एक नए टॉपिक के साथ आए हैं। अभी तक हम उत्तराखंड की संस्कृति पढ़ रहे थे। उत्तराखंड की संस्कृति के बहुत सारे टॉपिक हमारे ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं और आजकल ट्रेंडिंग के हिसाब से उत्तराखंड में जो पेपर हो रहे हैं उनमें उत्तराखंड की संस्कृति को बहुत ज़्यादा ही वेटेज है। खासकर vpdo के एग्जाम के बाद तो सब लोगों के होश उड़ गए होंगे। गढ़वाली, कुमाऊनी या कल्चर से संबंधित इतने सारे क्वेश्चन थे कि क्या ही कहना। आज इसी कल्चर वाले टॉपिक में, क्योंकि हमारा तो सीरीज ही कल्चर चल रहा है, अगर आपने पुरानी वीडियोस न देखी तो प्लेलिस्ट से जाके आप उत्तराखंड की संस्कृति, उत्तराखंड का इतिहास, जिला सीरीज, उत्तराखंड के आंदोलन, इन सबको पढ़ सकते हैं। आज हम एक छोटे से टॉपिक के साथ आए हैं, मगर एग्जाम की दृष्टि से उसका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस ही है। और ये सिंपल सा रटने का टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है। रटने का मतलब तो ये टॉपिक सारा वैसे ही है कि याद करना है डायरेक्टली। जो चीज़ें समझाने की होगी एज यूजुअल मैं आपको समझाऊंगा और बहुत अच्छे से समझाऊंगा, बट इसमें क्या प्रॉब्लम आएगी वो मैं तुम्हें डिस्कस करता हूँ। तो आप टॉपिक का नाम लिखिएगा, उत्तराखंड के म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट, उत्तराखंड के वाद्य यंत्र। उत्तराखंड के वाद्य यंत्र ऐसा तो नहीं है कि आप लोगों ने पहले नहीं पढ़ा है। आप में से बहुत सारे लोग हमसे भी, मेरे से भी बहुत ज़्यादा सीनियर हैं और उनको मुझसे भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज्ञान होगा, तो वो लोग क्या करते हैं, इन चीज़ों को हल्का समझ के स्किप कर देते हैं। मगर दोस्त जब पेपर में आता तो तुम लोग ही फंस जाते हो, है ना। ये बात आप ध्यान में रखना। इसीलिए इन चीज़ों को पढ़ो, छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देना है। हमारे गुरुजी कहते थे कि इंसान को हमेशा छोटे छोटे पत्थरों से ही ठोकर लगती है, बड़े बड़े पहाड़ों से नहीं। तो इट मीन्स हमेशा छोटी छोटी गलतियों पर ही ध्यान देना है, बड़ी बड़ी गलतियों पे नहीं, है ना। तो छोटी छोटी गलतियों पे ध्यान दोगे, उनको सुधारोगे तो बात बन जाएगी, है ना। क्योंकि इंसान छोटे छोटे पत्थरों से ही ठोकर खाता है। जो हम एग्जाम में छोटे छोटे क्वेश्चन गलत नहीं कर देते, वही तो नौकरी लगाने से रोक रहे हैं। छोटे छोटे क्वेश्चन जो गलत होते हैं, हाँ समझ गए होंगे। तो उत्तराखंड के वाद्य यंत्र, अब इसमें क्या प्रॉब्लम है मैं तुम्हें पहले ही प्रॉब्लम बता देता हूँ। देखो मेरे गढ़वाल में हमने ढोल देखा है, दमाऊ देखा है, चिमटा देखा है, गिटार देखा है, वीणा देखा है, यही तो वाद्य यंत्र देखे। अब ये वाद्य यंत्र मैंने देखे तो तुम लोगों ने भी देखे नॉर्मल सी। अब जो वाद्य यंत्र हमने आंखों से देखे ना, वो तो हम आंखों से बता देंगे ये कैसा वाद्य यंत्र है, या घन वाद्य यंत्र है, अवनद्ध वाद्य यंत्र है, तात वाद्य यंत्र है, सुशील वाद्य यंत्र है। इनको तो मैं आंखों से देख के बता दूंगा, क्योंकि ये वाद्य यंत्र मैंने आंखों से देखे हैं, हम इनको बजते हुए देखते हैं, बजाते हुए देखते हैं, तो हमें पता है। मगर कई ऐसे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है जो हमारे उत्तराखंड के कल्चर में कभी बजाते थे, बट अभी वो है नहीं। अब जब वो हमने आंखों से देखे नहीं है, हमने उनको बजते हुए देखे नहीं है, हमें पता ही नहीं है कि बजता कैसे है, तो उसको तो रटना ही पड़ेगा ना एक किस्म से समझो। अब कई ऐसे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट हैं इनकी गूगल करके भी फोटोज नहीं मिल रही है, तो बताएं तो बताएं कैसे, ठीक है। तो थोड़ा सा रटने का टॉपिक है और छोटा सा टॉपिक है, बहुत अच्छे से समझना प्लीज़, एक बार नोट कर लीजिएगा प्लीज़, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है। और एक दो बार इनको देखोगे तो याद हो जाएगा, क्योंकि इसमें से 80-90% म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट सबको आता है, वो सबने देखा है, और दो चार की लड़ाई है और उन दो चार में से क्वेश्चन बनेगा तो दिक्कत हो जाती है। तो प्लीज़ उनको पढ़ने की कोशिश करेंगे। बाकी एक्स्ट्रा फैक्ट मैं एज यूजुअल लिखाता हूँ, वो मैं आपको लिखाई दूंगा, ठीक है। चलिए अगर क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड के जो म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है इसके प्रकार कितने कितने प्रकार के उत्तराखंड में म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं, तो मुख्यतः उत्तराखंड में जो म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बताए गए हैं वो चार प्रकार के बताए गए हैं। इसके अलावा एक प्रकार का म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट और भी करेंगे जिसको हम अन्य प्रकार का बोल सकते हैं, क्योंकि उसको इसलिए बोलेंगे कि वो किसी को गाने में फिट नहीं बैठता। देखो पहला प्रकार है घन वाद्य यंत्र। घन वाद्य यंत्र मैं लिख लिख नहीं रहा हूं, ठीक है, घन। दूसरे वालों को बोलते हैं अवनद्ध वाद्य यंत्र। क्या बोलते हैं? अवनद्ध वाद्य यंत्र। तीसरे वाले के लिए बोलते हैं सुशीर वाद्य यंत्र और चौथे वाले के लिए बोलते हैं तांत वाद्य यंत्र। तो क्वेश्चन आएगा मुख्य रूप से उत्तराखंड में कितने प्रकार के म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है, तो क्या बोलोगे दोस्तों आप? चार प्रकार के। ओके, कितने प्रकार के? चार। सर जी घन वाद्य यंत्र किसे बोलते हैं, ये थोड़ा सा समझाने की कोशिश करें तो घन वाद्य यंत्र उसको बोलेंगे मेरे दोस्त जो धातु से बनते हैं, मेटल से बनने वाले। धातु से बनने वाले वाद्य यंत्रों को क्या बोलेंगे हम? घन वाद्य यंत्र। जैसे गांव में जागर लगाता है, जगरी डौर थाली बजाता है, तो थाली तो मेटल की है ना। कीर्तन मंडली वालों के पास चिमटा रहता है, नारद मुनि बोलता था ना नारायण नारायण, तो उसके पास भी चिमटा रहता था, तो कैसा है, मेटल के बने हुए हैं, तो कैसे वाद्य यंत्र हो जाएगा? घन वाद्य यंत्र हो जाएगा। क्लियर? ओके। अवनद्ध वाद्य यंत्र उन वाद्य यंत्रों को कहते हैं सर जी, अवनद्ध वाद्य यंत्र उन वाद्य यंत्रों को कहते हैं जो चमड़े के बनते हैं, तो चर्म वाद्य यंत्र को ही अवनद्ध वाद्य यंत्र कहते हैं। जिन म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट को बनाने में चमड़े का प्रयोग किया जाता है उन्हीं म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट को चर्म वाद्य यंत्र कहेंगे। मगर चर्म तो ऑप्शन में नहीं आएगा, तो उसका दूसरा नाम क्या है? अवनद्ध वाद्य यंत्र, अवनद्ध म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत कम बच्चों को ये पता, बातें पता होती है। अब जैसे डौर है, दमाऊ है, हमारा राष्ट्रीय वाद्य यंत्र ढोल है, इन पे चमड़ा नहीं लग रहा, अब इन पे चमड़ा लग रहा है तो चर्म वाद्य यंत्र, और चर्म को ये क्या कहा जाता है? अवनद्ध वाद्य यंत्र। एग्जाम में तो क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है ना दोस्त कि चर्म वाद्य यंत्रों को और क्या कहते हैं, तो अवनद्ध वाद्य यंत्र। ओके, बात समझ में आई? प्लीज समझो यार बातों को, जब भी पढ़ो, किसी भी टीचर से पढ़ो, ऑफलाइन पढ़ो, ऑनलाइन पढ़ो, मगर जब पढ़ो ना तो पूरा फोकस उधर होना चाहिए, चीज़ें बहुत आसानी से याद होगी, कभी आजमाना। तुम आज वाली क्लास को ना, मेरा तीस चालीस मिनट की क्लास बनाता हूँ, इसे ध्यान से तीस चालीस मिनट आराम से दे दो यूट्यूब में। मैं बोल रहा हूँ एक बार उसे नोट करना, अगली बार तुम उसे हफ्ता दस दिन में भी रिवीजन करोगे, आपको चीज़ें याद रहेगी, गारंटी है। बस मुद्दा रखो ना, फोकस रखो, इधर ही खो जाओ। सुशीर, सुशीर वाद्य यंत्र सर किसको बोलते हैं, थोड़ा ये हमें एक्सप्लेन करेंगे। सुशीर वाद्य तंत्रों को फूक वाद्य तंत्र भी बोलते हैं। फूक वाद्य तंत्र, फूक बोले तो एक किचन में इंस्ट्रूमेंट होता है ना, फूकनी कहते हैं उसे हिंदी में, फूकनी। हम गढ़वाली में उसको थल्ले कहते हैं। जब गांव में चूल्हे में आग जलाते हैं तो उसे फू फू करके आवाज़ मारते हैं ना, आग नहीं जलती जब, होता है तुम्हारे गाँव में, हम तो गाँव में रहते हैं ना, तो गाँव में ये चीज़ें करते रहते हैं। तो उसको हिंदी में एक शब्द आता है किचन में, फूकनी। अब गैस में तो काम नहीं आता फूकनी का, मगर जब चूल्हे में खाना खुना बनाते हैं हम गाँव में तो अभी भी उसको यूज़ करते हैं। बांस की लकड़ी से बना देते हैं या पाइप काट के बना देते हैं, ठीक है। और कभी आदमी लगा रहा था फू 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 और आवाज़ आग नहीं जला पाता, तब उसके लिए एक डायलॉग मारते हमारे गाँव में कि तेज सास मोरिया है, ठीक है। तुम्हारे गांव में क्या बोलते हैं उसके लिए बताना मुझे कमेंट करके पक्का, ठीक है। जब वो आग जलाता रहता ना, कई बार गांव में आग जलाते हैं हम चूल्हे में, आग ही नहीं जलती, तो हम फू फू लगे रहते हैं उस थल्ले से और आग फिर भी नहीं जलती। तब जो सामने देख रहा होता ना वो डायलॉग मारता तेज सास मोरिया लंबे करो, तो फू फू करके आग जलाते हैं, ठीक है। तो वही है फूकनी। तो फूकनी को मुंह से यूज करते हैं ना, तो सुशिर वाद्य यंत्र को ही फूक वाद्य यंत्र भी कहा जाता है। और आप समझ गए होंगे वह वाद्य यंत्र जो मुंह से बजाए जाते हैं। तो क्वेश्चन आएगा उन वाद्य यंत्रों को क्या कहते हैं जो मुंह से बजाए जाते हैं, तो आप बोलोगे उन्हें सुशिर वाद्य यंत्र कहते हैं। और सुशिर वाद्य यंत्रों को ही क्या बोला जाता है, फूक वाद्य यंत्र, है ना। जैसे शंख है, जैसे बांसुरी है। उत्तराखंड महिला कांस्टेबल का पेपर सॉल्व आउट करो, उसमें क्वेश्चन आ रखा है अलगोजा कैसा वाद्य यंत्र है, ठीक है। अलगोजा का ही दूसरा नाम है बांसुरी। तो बांसुरी कैसा है भाई, मुंह से बजाया जाता है, और जो मुंह से बजाया जाता है उन्हें क्या बोलते हैं, सुशिर। समझ में आया। शंख कैसा है, मुंह से बजाया जाता है, पंडित जी बजाते हैं ना शंख, तो मुंह से बजाते हैं तो फूक सुशिर। तात वाद्य यंत्र उनको बोला जाता है जिसको बनाने में तार का प्रयोग किया जाता है, तार वायर, जिसको बजाने में वायर का प्रयोग किया जाता है, तार का प्रयोग जिसमें किया जाता है उसको बोलते हैं तात वाद्य यंत्र। इसका एग्जाम्पल है गिटार, गिटार में भी तार का प्रयोग किया जाता है। वीणा, सरस्वती माता की जो वीणा होती है उसमें भी तार का प्रयोग किया जाता है, तो वो क्या हो जाएगा, तात वाद्य यंत्र, ठीक है। और इसके अलावा भी अगर नोट करके लिखना है तो आप लिख सकते हैं अन्य वाद्य यंत्र। कई ऐसे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है जो इन चारों में कहीं फिट नहीं होते। इसका एग्जाम्पल है हारमोनियम। हारमोनियम कहीं फिट नहीं होता, ठीक है ना, इधर ना इधर ना उधर ना उधर, ठीक है। तो ध्यान रखना कि क्या क्या है क्या क्या नहीं है, इन चीज़ों को समझते हैं। हारमोनियम में घन भी बहुत ज़्यादा, धातु भी मेटल ज़्यादा यूज़ नहीं होती, चमड़ा भी बहुत यूज़ नहीं होता, मुंह से भी नहीं बजाया जाता, तार भी उसमें होता नहीं है, तो उसे डालें तो डालेगा। तो मुख्यतः उत्तराखंड की संस्कृति में म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट को कितने भागों में बांटा गया है, चार। पहला है घन वाद्य यंत्र। घन वाद्य यंत्र किसे कहेंगे, घन म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट उसे कहेंगे जिसमें मेटल का प्रयोग किएंगे। अवनद्ध किसे कहेंगे, जिसमें चमड़े का प्रयोग किएंगे। और सुशिर उसे कहेंगे जिसे मुंह से बजाया जाता है। और सुशिर वाद्य यंत्र को ही फूकनी वाद्य यंत्र या फूक वाद्य यंत्र भी कहते हैं। क्यों कहते हैं मैंने समझा दिया आपको। और तात वाद्य यंत्र तार से बने वाद्य यंत्रों को कहते हैं, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट को कहते हैं। तो टोटल कितने प्रकार के हो गए, चार। और इसके अलावा भी कुछ स्पेशल ही आएगा तो पांच, ठीक है। अब हमको ये पढ़ने हैं कि कौन कौन से होते हैं, क्वेश्चन यहाँ से क्या बनते हैं। आपको कोई भी म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट देगा और आपको बताना है कि ये कौन सा वाला है भाई।
आप चार प्रकार तो समझ ही गए ना कि कौन सा क्या है, कौन सा क्या है। घर में कौन आएगा जो मेटल से बजते हैं। अब कोई ऐसा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट हो आपने कभी देखा ही नहीं है तो आपको कैसे पता चलेगा यार। सबसे बड़ी मुद्दा तो ये है ना, अगर कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट आपके गांव मोहल्ले शहर में बजता है और आपने उसको बजते हुए देखा है तो आप तुक्का भी लगा दोगे कि हाँ भाई ये तो मेटल्स का बनता है, तो आप बोल दोगे सर ने बताया था धातु कर दूंगा या घनवाद्य यंत्र कर दूंगा, बट आपने वो देखा ही नहीं तो प्रॉब्लम तो वो है ना, समझ में तो है। अब जैसे महिला कांस्टेबल का पेपर में आ रखा था अलगोजा, अब अलगोजा किसी को पता ही नहीं है। बांसुरी बोलेगा तो बांसुरी को सबको पता मुंह से बजता है, अब बांसुरी मुंह से बजता है तो आप तो कर दोगे सुशील, मगर पेपर में आया था अलगोजा अलगोजा तो आपको पता ही नहीं, तो प्रॉब्लम वो है। तो हमको ना यहाँ पे चाहे कुछ भी बोलो कुछ चीज़ें रटनी सी पड़ेगी, है ना, समझना पड़ेगा चीज़ों को यार कि ये हमने देखा नहीं है तो वो याद कर लेते हैं। तो नॉर्मली म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट का 80-90% आप सब लोगों ने पढ़ा देखा सुना है। दो चार म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट ऐसे जिनके बारे में हमें नॉलेज ही नहीं है, तो जिनके बारे में हमें नॉलेज नहीं है ना, मेनली फोकस हमारा क्या होगा, उनको याद करना कि जो हमने कभी देखा ही नहीं है उनको याद कर लो तो आसानी होगी। लिखाने का तो मैं सब लिखाऊंगा, और जैसे मैं ढोल लिखाऊंगा, दमाऊ लिखाऊंगा, डमरू लिखाऊंगा, तबला लिखाऊंगा, नगाड़ा लिखाऊंगा, सब सुने हैं ना। और सबको बनाते समय चमड़े का प्रयोग किया जाता है ना, और जो चमड़े वाला होता है उसे चर्म वाद्य यंत्र कहते हैं ना, या अवनद्ध कहते हैं। तो क्या सिखाना आपको समझ तो गया, मगर कुछ ऐसे होंगे यार जो हमने देखे नहीं है, तो हमको वो ही फोकस करके याद करना है। समझ गए होंगे अब आप, समझदार हो तो लिखते हैं कुछ एग्जाम्पल, इन्हें नोट डाउन कर लीजिएगा, मैं भी बोर्ड पर लिखूंगा, आप भी कॉपी भी लिखेंगे, फिर खत्म हो जाएगा। जैसे लिखना वीणाई, थाली, मंजीरा, झांझ, तो लिख लीजिएगा वीणाई, थाली, मंजीरा। जहां पर भी मंजीरा लिखोगे, मंजीरा को ही झांझ कहा जाता है, मंजीरा को ही झांझ कहा जाता है। कोई लोगों ने कुछ म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट देखे होंगे तो मुझे भी कमेंट करके बताना कि आपने कौन सा वाला देखा है और किसको क्या कहते हैं। हम भी याद कर लेंगे आपके थ्रू, हम भी सीख ही रहे तो आपसे सीख लेते कुछ। मंजीरा या झांझ तो से कहते हैं, शायद से 99% श्योर हूँ, जो कीर्तन मंडली वालों के पास एक धागे पे ना दो ट्रायंगल शेप के डमरू टाइप के रहते हैं और उसको बजाते रहते कीर्तन मंडली में एक लेडीज बैठ के, है ना, एक धागा रहता है उसके दोनों कोनों पे ट्रायंगल टाइप का रहता है, उनको बजाते रहते हैं। शायद वही है मंजीरा और झांझी दोनों एक ही चीज़ होती है। इसी सब थाली तो पता है, डौर थाली वाली थाली मेटल की बनी होती है, वीणाई पता नहीं क्या होता है। ये सब घनवाद्य यंत्र है, इनको याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्या है <clears throat> वो याद करते हैं, कसेरी, खजड़ी, घंटी और करताल। कसेरी, घंटी तो किसको क्या बताने, घंटी तो सबको पता होगा ना, घंटी टन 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 टन, है ना, तो वो घंटी, ठीक है। एक और याद करना है करताल, तो क्वेश्चन आएगा करताल कैसा वाद्य यंत्र है, करताल भी यही है। या इसके लिए आप क्या बोल सकते हो, घुंघरू। घुंघरू वाद्य यंत्र भी कैसा हो जाएगा भाई, ये भी कैसा हो जाएगा, घन हो गया। घुंघरू पाँव में मेटल के तो बने रहते जो बजते रहते घुंघरू, तो भी घन वाद्य यंत्र या धातु वाद्य यंत्र हो जाएगा नॉर्मल। एक लास्ट याद कर लो, अब वो है खजड़ी। ये भी पता नहीं क्या है खजड़ी भाई, मेरे गांव साइड तो होता नहीं है ये खजड़ी, आपके गांव साइड होता है खजड़ी तो हमें भी बताओ भाई, ठीक है। तो देखो याद क्या करना है, ये करना है याद, है ना। याद क्या करना है, ये करना है याद, ठीक है। याद क्या करना है, ये करताल क्या होता है, ये याद करना है, बाकी तो आपको लग जाएंगे। कसेरी को आप उससे लगा सकते हैं, गांव में पानी भरने जाते हैं ना गागर में, तो उसको हम लोग कसरा कहते हैं, कसरा, तो भी मेटल का होता है, तो कसरा को कसेरी करके कनेक्ट करके आप याद कर सकते हैं, है ना। कैसे भी तो याद करना है यार, हमें एग्जाम निकलना चाहिए। तो ये कुछ एग्जाम्पल है जो घनवाद्य यंत्र के एग्जाम्पल है। कुछ एग्जाम्पल अगर छूट रहे होंगे तो आप कमेंट करके बता सकते हैं प्लीज़। अब बाकी लोग इस वीडियो का कमेंट जरूर चेक कर लेना, क्या पता एक दो एक्स्ट्रा फैक्ट आपको और मिल जाएगा, है ना। आजकल एग्जाम का कुछ भरोसा नहीं है ना, तो आप ये चीज़ें देख लीजिएगा प्लीज़, है ना। सीखते सीखते सीखेंगे, सिखाते सिखाते सीखेंगे तो चीज़ें ज़्यादा बेटर होगी। नेक्स्ट लिखेंगे अवनद्ध वाद्य यंत्र। अवनद्ध वाद्य यंत्र दूसरा है हमारे पास अवनद्ध वाद्य यंत्र, और अवनद्ध वाद्य यंत्रों को ही क्या बोला जाता है माय फ्रेंड, इनको कहा जाता है चर्म वाद्य यंत्र, जो चमड़े से बनते हैं। ये सबसे इजी है, ठीक है। इसमें सिर्फ आपको दो ही याद करने, एक याद करना आपको साइया और आपको एक याद करना धतीमा। ये दो ना जाने क्या है, ये भी चमड़े के वाद्य यंत्र है, इन दोनों को याद कर लो बस, यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर पेपर में फंसोगे तो इसमें फंस सकते हैं, क्योंकि मेरे को लगता है तुम्हें पता नहीं होगा, है ना, कि ये कैसे बजते हैं कैसे दिखते हैं। अगर होगा तो कमेंट करके बताना यार। और किसी बच्चे के पास इन सब म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट की फोटोज होगी ना, तो प्लीज़ वो फोटोज मुझे व्हाट्सएप कर देना यार, है ना। किसी के पास हो सकती है कि सारे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट की फोटोज होगी तो यार मुझे वो फोटोज भेजना सारे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट की ए टू जेड, है ना, अगर आपके पास होगी तो। एक दो तीन चार पाँच की फ़ोटो तो गूगल में मिल जाते हो, मेरे पास भी है, उसका कोई इशू नहीं है। अगर सबकी मिल जाएगी तो मैं कल तुमको पीपीटी में बता दूंगा कि music instrument photo, music instrument photo, तो आप तुम समझ जाओगे। जब फोटो दिख जाएगा तो फिर तो पता लग ही जाएगा ये मुंह से बजता है, चमड़े से बजता है, धातु से बजता है, फिर तो क्या दिक्कत है, है ना। ये याद करना है। बाकी यार आपको ये बताने की जरूरत है, बताओ आप इतने समझदार हो, ढोल, भाई ढोल में चमड़ा लगता है, है ना, दमाऊ, आपको ये पढ़ाने की जरूरत है, बताओ यार आप इतने समझदार बच्चे, ढोल हो गया, दमाऊ हो गया, ढपली हो गया, है ना, ये आपको बताना है, सॉरी डमरू हो गया, है ना, आपको डौर हो गया जो नचाई पूजाई में डौर थाली बजाई जाती है, एक हो जाए ढपली, ढा से ढपली वाले ढपली बजा, ठीक है, ढपली हो गया, ये आपको पढ़ाने की जरूरत नहीं ना, आप तो बड़े समझदार हो। तबला हो गया, ठीक है, नगाड़ा हो गया, तो आप बड़े समझदार लोग हैं, आपको ये बताने की जरूरत नहीं है। और ये सब आपने देखा होगा, इन सबको बजाने के लिए चमड़े का प्रयोग किया जाता है, तो इसका इट मीन्स ये सारे के सारे चमड़े वाले होंगे, ठीक है। बाकी इसमें क्या लिखना होगा, कुमाऊनी वालों को पता होगा हुड़ुक, कुमाऊनी वालों को पता होगा हुड़ुक, या उसको क्या बोलते हैं वो लोग हुड़का, इस प्रकार से कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट आ जाएगा तो इसमें भी चमड़े का प्रयोग किया जाता है। तो ये सब आपको पहले से पता होगा, ऐसा नहीं बोल सकता कोई कि सर हमें नहीं पता, है ना। कोई देसी एक्सेंट वाला बच्चा होगा जो शहरों में रहते हैं तो उनको थोड़ा पहाड़ों के कल्चर से थोड़ा सा वो दूर है, तो उन लोगों को तो भाई सब कुछ रटना पड़ेगा, बट पहाड़ी बच्चों को तो ये नहीं होना चाहिए, है ना। तो ये दो चीज़ थे, आप मुझे बता सकते हैं, इनकी फ़ोटोज़ वगैरह किसी के पास होगी व्हाट्सएप कर देना, ठीक है दोस्तों। बाकी आप समझदार हैं यार, प्यार से समझा रहा हूँ तो प्यार से समझ भी जाइए आप, मुझे लगता है आपको समझ में भी आ रहा होगा। नेक्स्ट लिखेंगे सुशीर वाद्य यंत्र। सुशीर, सुशीर वाद्य यंत्रों को क्या बोलते हैं? फूंक वाद्य यंत्र। फूंक वाद्य यंत्र को मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ, जिन वाद्य यंत्रों को मुंह से बजाया जाता है वही है, ठीक है। तो मैं पहले बता देता हूँ, महिला कांस्टेबल का पेपर में आ रखा था अलगोजा, महिला वाद्य यंत्र, सॉरी महिला कांस्टेबल के पेपर में आ रखा था अलगोजा, और अलगोजा का ये दूसरा नाम क्या है? बांसुरी। तो अगर देख पेपर में आएगा बांसुरी कैसा वाद्य यंत्र है, तो आपको पता ना बांसुरी मुंह से बजाया जाता है, तो आप तो सही कर दोगे भाई सुशील वाद्य यंत्र है। मगर एग्जामिनर भी तेज था, उसने क्या दे दिया पेपर में? अलगोजा। अब लोगों को जिनको पता नहीं था उन्होंने नहीं कर पाए, है ना। बांसुरी का एक जुड़वा भाई होता है जिसको बोलते हैं मुरली, मुरली वाले मुरली बजाना, कि ढपली वाले ढपली बजाए गाना भी है, सॉरी मुरली, मुरलीधर बोलते हैं ना कृष्ण भगवान का पर्यायवाची शायद से। तो मुरली और बांसुरी दोनों मुंह से ही बजाए जाते हैं, बस बांसुरी कहाँ से तो बांसुरी ऐसे सीध में बजाई जाती। जब हम गांव में कौथिक जाते थे ना मेले, तो मेले से मैं बांसुरी खरीद के लाता था, बाकी घर तक वो पूं पूं करता रहता था। और मुरली बजाई जाती ऐसे में, कृष्ण भगवान की फोटो तुमने ऐसा नहीं देखी होगी, ऐसी देखी होगी, है ना। तो बांसुरी का तो जो छेद होता है वो टॉप पे होता है, मुरली का थोड़ा सा आगे जाके होता है। तो बांसुरी मुरली ऐसी बजाते कृष्ण जी, बांसुरी ऐसी, तो लगभग दोनों सेम ही है। आपको बस पेपर निकालना तो सुशील वाद्य यंत्र इतना आप याद रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है भकरोरा ऊर्ध्वमुखी मसकबीन। मसकबीन तो सबने देखा है भाई, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। एक होता ऊर्ध्वमुखी, एक होता ऊर्ध्वमुखी, ठीक है। एक होता भकरोरा, ये भकरोरा याद कर लेना, ना जाने क्या होता है भकरोरा, है ना। एक और याद कर लेना, अब वो याद करना आपने रणसिंगा। प्रियंका मेहर एक फोक सिंगर है ना, लोक नृत्य सिंगर है, गाने गाते गढ़वाली गुड़वाली। नरसिंह ओ रणसिंह बाजो मुरली बाजो एक गाना है उनका, तो वो ये रणसिंगा, ठीक है, जो युद्ध में भी बजाया जाता था शायद से, ऐसा मुंह से बजाया जाता है, जौन सारी जनजाति वालों को पता होगा, आगे जाके वो चौड़ा होता है। ये ऊर्ध्वमुखी भी वही है, उसी का पड़ोसी भाई है। ऐसे इधर से पतला होगा और ऊपर से उसका मुंह ऐसे ऊपर के लिए होगा, ऐसा होगा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट, और ऊपर से ऐसे ऊपर के लिए घुमा रहता हो। ऊर्ध्वमुखी, ऊर्ध्वमुखी उसी को बोलते हैं जिसका मुंह ऊपर के लिए होगा। एक्स्ट्रा फैक्ट बता देता हूँ मैं आपको, विलोम शब्द, मैंने स्टेनोग्राफी सीखी एज you know मैं स्टेनोग्राफी भी सिखाता था। आजकल तो कोई बच्चे आते नहीं सीखने के लिए तो मैं नहीं सिखाता, बट बीच में आते तो सिखाता था, ठीक है। तो वहाँ तीन प्रकार के वर्ड मीनिंग होते हैं। एक शब्द जो आगे के लिए बनते हैं, ऐसे का खा गा गा ऐसे लिखते हैं वहाँ, इन्हें बोलते हैं अग्रगामी। कुछ शब्द ऊपर से नीचे के लिए बनते हैं, चा ऐसे बनता है शॉर्ट हैंड में, छा ऐसे बनता है, जा ऐसे बनता है और झा ऐसे बनता है शॉर्ट हैंड में। अभी तो आपको सेम सेम लग रहा होगा ये, बट सेम सेम होता नहीं है, ठीक है। तो ये नीचे के लिए आ रहे हैं ना, ऐसे नीचे के लिए, तो इनको बोलते हैं अधोगामी। जो चीजें नीचे के लिए आती है उन्हें बोला जाता है अधोगामी। और कुछ शब्द ऐसे बचते हैं जैसे रा ऐसे बनाते ऊपर के लिए, हा ऐसा बनाते ऊपर के लिए, तो इनको ऊपर के लिए बनाया जाता है। तो जो ऊपर के लिए जाता है उसको बोलते थे हम शॉर्ट हैंड में ऊर्ध्वगामी। तो ये हिंदी में काम आएगा आपका विलोम शब्द में। ऊर्ध्वगामी का विलोम क्या हो जाएगा? अधो। अधो मतलब जो नीचे की ओर है, अधोगामी, और ऊर्ध्व मतलब जो ऊपर की जाए, ऊर्ध्वगामी। तो ऊर्ध्वगामी एक क्या है, ऊर्ध्वमुखी एक क्या है, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट में जिसका मुंह ऊपर की ओर होगा, ऐसा इधर से बजा के ऊपर हो जाता, ऊर्ध्वमुखी। तो ये हिंदी में भी काम आ जाएगा आपका, विलोम शब्द पूछ लिया जाएगा। ऊर्ध्वगामी का विलोम शब्द अधोगामी। अधोगामी किसे बोलते हैं? अधो मतलब नीचे, ऊर्ध्व मतलब ऊपर। तो ये भी एक वाद्य यंत्र है, भकरोरा याद कर लेना, थोड़ा अच्छा लग रहा है। रणसिंगा, अलगोजा, ये सारे कैसे वाद्य यंत्र है, अ, क्या बोल सकते हैं ना, सुशील वाद्य यंत्र, क्योंकि इनको मुंह से बजाया जाता है। जहां पर भी आप रणसिंगा लिखोगे ना, रणसिंगा में एक चीज याद रखना है कि रणसिंगा कहाँ लिखा है, इसी वाद्य यंत्र के लिए एक और शब्द का प्रयोग किया जाता है और वो है अंकोरा। तो कभी ऐसी क्वेश्चन आ जाएगा रणसिंगा वाद्य यंत्र का दूसरा नाम क्या है, आप बोलोगे अंकोरा। बाकी ये तो यार सबको पता ही होगा, शंख, तो शंख भी मुंह से बजाया जाता है। एक वाद्य यंत्र है तुरही, ये भी मुंह से बजाया जाता है। हाँ, एक इंपॉर्टेंट करके याद कर लेना, ये भी पेपर में आ चुका है, और यह है मोछंग, भेड़ पालकों द्वारा बजाया जाता है, जो आगे भी पढ़ेंगे हम इसे, यह है मोछंग। तो मोछंग हो गया, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। बाकी अंकोरा एग्जाम की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। बाकी ऊर्ध्वमुखी हो गया, अलगोजा तो पेपर में आ भी चुका है। तो इन चीजों को आप याद रख सकते हैं, जिनको मुंह से बजाया जाता है ये होते हैं, ठीक है। एक और होता है अगर आपको याद करना होगा, वो है नागफनी। नागफनी, नागफनी भी मुंह से इधर से पतला होता है और एक पाइप जैसा होता है, और आगे जैसा उसको मुंह ऐसे नाक के जैसा होता है ऐसे, तो इधर से पतला होगा, आगे जाके चौड़ा चौड़ा होता रहता है पाइप, और उसका मुंह ऐसा होता है, साउंड बॉक्स उसका ऐसा होता है नाक के जैसा, तो उसको बोलते हैं नागफनी। जैसे नाग के फन के जैसे लाख हुडियार का आकार था ना ऐसा, तो वही नागफनी। तो नागफनी भी मुंह से बजाया जाता है। तो सुशील वाद्य यंत्र में काफी है, अलगोजा हो गया, अंकोर हो गया, वो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, मोछंग हो गया, नागफनी हो गया, तो नाग का फन, ठीक है, तो ये भी मुंह से बजाया जाता है, इनको ध्यान रख सकते हैं आप कैसा है। लास्ट है आपके पास तार वाद्य यंत्र, जो तार के बनते हैं, सारंगी एक तारा दो तारा वीणा, इसको तो याद भी कुछ नहीं करना यार, है ना, ये कभी पेपर भी नहीं आएगा। तात वाद्य यंत्र या तार वाद्य यंत्र है ना, ये बहुत ईजी होते हैं। तो इसमें एक आएगा सारंगी, है ना। इसका एग्जाम्पल क्या आएंगे, गिटार। गिटार में तार होते हैं तो हिंदी भाषा में उनके लिए बोला जाता है एक तारा, जिसमें दो तार होंगे उसे बोला जाएगा दो तारा, है ना, ये वही है। हाँ, एक याद कर सकते हैं वीणा। तो वीणा भी तो हाँ सरस्वती माता के हाथ में था ना, वीणा किसका है, सरस्वती माता। आप लोगों को सरस्वती माता की पूजा करनी चाहिए क्योंकि सरस्वती माता विद्या का भगवान होते हैं ना, तो आपको पूजा करनी चाहिए उनकी। तो वीणा होता है ना सरस्वती माता के हाथ में, इसलिए सरस्वती माता का पर्यायवाची क्या है, वीणा पाणी। तो वीणा पाणी किसका पर्यायवाची है, सरस्वती माता का। वीणा मतलब यही जो सरस्वती माता के हाथ में रहता है, अब पाणी बोलते हाथ, है ना। तो क्वेश्चन आएगा पाणी किसका पर्यायवाची, तो पाणी पर्यायवाची है हाथ का, ठीक है। जैसा एक क्वेश्चन आता है हिंदी में, एक्स्ट्रा फैक्ट में लिख लेना, चक्र पाणी। तो चक्र मतलब चक्र, जो चक्र रहता है, अब पाणी मतलब हाथ, तो विष्णु भगवान के हाथ में रहता था ना चक्र पाणी, तो ये किसका पर्यायवाची हो जाएगा, विष्णु भगवान का। तो ये तुम्हें ये भी पता चल गया। वीणा पाणी किसका पर्यायवाची हो जाएगा, वीणा पाणी। तो वीणा किसके हाथ में रहती है, सरस्वती माता के हाथ में रहती है वीणा पाणी। अब पाणी मतलब क्या हो गया, हाथ। चक्र पाणी किसका, विष्णु। चक्र किसके हाथ में रहता है, विष्णु जी के हाथ में रहता है। तो पाणी मतलब हाथ, आपको एक्स्ट्रा फैक्ट में ये भी पता चल गया। तो मेनली जो आपको याद करना है ना दोस्त, ये वाली स्लाइड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यार, है ना। मैंने बताया था छोटा सा टॉपिक था, आप समझ गए होंगे तो आप इनको याद कर सकते हैं, है ना। बाकी जो चीज़ यार आपने बजाई नहीं है, देखी नहीं है, तो आपको वो याद करना पड़ेगा। कुछ चीज़ें आपने देखी होगी तो आराम से याद हो जाएगी, इसलिए प्लीज़ इनको याद कर लीजिएगा। आप समझदार हैं, आप याद कर सकते हैं, मुझे लगता है आपको याद कर लेनी चाहिए। अब कुछ हमसे पढ़ रहे हैं आप तो आपको एक्स्ट्रा फैक्टर तो लिखाएंगे। तो इस टॉपिक के वन लाइनर में आपको लिखाता हूँ जहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। तो कुछ म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट को मैं डिटेल में आपको समझाने वाला हूँ, जैसे ढोल। ढोल हमारा राज्य वाद्य यंत्र भी है, ढोल हमारा राज्य वाद्य यंत्र है। और इस वीडियो का आपका यही होमवर्क है, आपको कमेंट करके बताना है भाई कि राज्य वाद्य यंत्र इसको कब घोषित किया गया था, कब घोषित किया गया था, कौन से सन में आपने इसको राज्य वाद्य यंत्र बनाया था, किसको, ढोल को। दूसरी बात यार, आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि कमेंट वगैरह कर दिया करो, कुछ पॉजिटिव कमेंट कर दिया करो, इससे थोड़ा सा मोटिवेट मिलता है अगर आपको कुछ भी इस चैनल से सीखने योग्य मिल रहा है। बाकी जितने भी लोग हैं, हज़ार बारह सौ लोग या सात आठ सौ व्यूज़ आते हैं, तीन चार सौ व्यूज़ आते हैं, तो आप एक एक दो दो दोस्त जब तुम पढ़ रहे होंगे तो तुम्हारे दोस्त भी पढ़ ही रहे होंगे ना, कुछ कुछ दोस्तों की तो नौकरी लग गई होगी, पर कोई ना कोई तो कर रहा होगा पढ़ाई, तो एक दो और लोगों को भी आप इस चैनल के बारे में बताओगे तो थोड़ा सा मेरा भला हो जाएगा। इतनी मदद आपसे चाहता हूँ, इतनी मदद आपसे मांग रहा हूँ, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो थोड़ा दो चार लोगों तक चैनल को पहुँचाओ, चैनल ग्रो हो जाएगा तो फिर चीज़ें और बेहतर तरीके से और अच्छे तरीके से आपको मिलेगी, है ना। अब ऐसे भी चीज़ें लाइन से और बेहतर तरीके से मैं देने की कोशिश भी कर रहा हूँ। बहुत अच्छे से नोट्स जो मेहनत से बनाए थे वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको समझा के डिटेल में, ऐसा तो मुझे भी नहीं समझाया किसी ने, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो ढोल एक राज्य वाद्य यंत्र है, आपने कमेंट करके बताना है कि ढोल एक वाद्य यंत्र कब बना है, या आपने कमेंट करके बताना है। वेट ए मिनट, कॉल आ गई, फोन ही फोन आते रहते यार।
तो ये है। अब इसमें क्या याद करना आपने, अगर कभी क्वेश्चन आ जाएगा ढोल कैसा वाद्य यंत्र है तो चर्म वाद्य यंत्र है, आपको तो ये याद हो गया है। अब इसमें आप क्या करना है, ढोल का जो बीच वाला हिस्सा होता है धातु का बना होता है, तो इसमें किसका प्रयोग किया जाता है, तांबे का प्रयोग किया जाता है, हल्का फुल्का तांबे का प्रयोग किया जाता है। और इसमें मुख्यतः किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, तो इसमें ध्यान रखना साल की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, साल की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ढोल बनाने में किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, साल की जो खोखला रहता बड़ा सा ढोल ना, इधर उधर से चमड़ा लगेगा। इसके अलावा इसमें अगला क्वेश्चन क्या रखेगा, आजकल के एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट लेफ्ट साइड, मेरे को तो अंग्रेजी आती नहीं है ना एक तो, ये तो मैं लिख ही दूंगा आर आई जी एस टी, ऐसे लिखते हैं आर आई जी एस टी, शायद ऐसे लिखते हैं। तो लेफ्ट साइड, तो लेफ्ट साइड इसमें किसकी खाल लगती है, तो लेफ्ट साइड लगती है इसमें बकरी की खाल, ठीक है। तो बकरी की खाल लगाई जाती है ढोल के लेफ्ट साइड, इसलिए कभी ढोल दमाऊ बजाओगे तो एक साइड से अलग साउंड आता है, दूसरे साइड से अलग साउंड आता है। और राइट साइड में इसमें लगाया जाता है बारह सिंगा की खाल, left side sorry right side इसमें यूज किया जाता है बारह सिंगा की खाल। अब बारह सिंगा अवेलेबल ना हो तो एक साइड लगाई जाती है भैंस की खाल। तो ढोल में एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी आ गए आपके। अभी तक हमने पढ़ा था ढोल सिर्फ कैसा वाद्य यंत्र है, तो ढोल एक चर्म वाद्य यंत्र है, और इसमें थोड़ा सा तांबे का प्रयोग भी किया जाता है, पट्टी पट्टी लगती है, बट मेनली आप तांबे समझ के इसको घन ना करें, इसे चर्म ही करेंगे। साल की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, लेफ्ट साइड इस पर चमड़े की लगता है बकरी की खाल का, और राइट साइड इस पर चमड़ा लगता है बारहसिंगा या भैंस की खाल का, जो भी अवेलेबल तुम्हारे पास हो। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी पेपरों में बनेंगे आपको, और मैंने आपको बता दिया है कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो आप इनको याद रखिएगा एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, ठीक है। नेक्स्ट आपको लिखते हैं <coughs> क्वेश्चन, वो है हुड़ुक, ठीक है। ये क्या आ गया, मुख्यमंत्री ने अन्न किया हाथी बड़कला में श्री अन्न महोत्सव। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से आ गया पीपीटी में, तो आप ध्यान रखना <laughs> ये धामी जी का काम है, कहीं पे नोट करके लिख दो, क्या पता करंट अफेयर का क्वेश्चन आ जाए आपके पास। बहुत सारे बच्चे बोले थे ना करंट अफेयर पढ़ाना है, तो शायद मैं उसकी पीपीटी बना रहा था, वही है ये। तो हाथी बड़कला कहाँ है ये, देहरादून में। तो कभी क्वेश्चन ना जाए करंट अफेयर में, इसे नोट कर लो कहीं पे कॉपी के टॉपिक के किनारे। 2023 में अन्न महोत्सव का शुभारंभ कहाँ किया, धामी जी ने देहरादून में किया। ये क्या आ गया इस पीपीटी में, चिपको आंदोलन चल रहा है तुम्हारा तो कंटिन्यू। हे भगवान, ये चिपको आंदोलन की पीपीटी है शायद से, कोई नहीं, इसमें हम ये पढ़ लेते हैं। चिपको आंदोलन को नेगलेक्ट करना, ठीक है, उससे कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही होगी ना, आप लिखते आगे। दूसरा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट आप लिखने की कोशिश करें, उसका नाम है हुड़ुक। एक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है दूसरा हुड़ुक, इसका प्रयोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख लेना, पेपर में आ सकता है। आजकल के पेपरों में तो भाई ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं, चार चार ऑप्शन वाले, मिलान वाले, जागर कार्यों में। दूसरा युद्ध प्रेरक प्रसंग में, या तीसरा धार्मिक कार्यों में। तो कभी क्वेश्चन आएगा हुड़ुक का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, जागर कार्यों में, युद्ध प्रेस प्रेरक कार्यों में या धार्मिक कार्यों में। धार्मिक कार्य तो जागर कार्य ही हो गया, तो इसलिए आप ये लिख सकते हैं इस हुड़ुक का प्रयोग कुमाऊं क्षेत्र में कृषि कार्यों में भी किया जाता है। कृषि कार्यों में, कृषि से संबंधित उनके जो महोत्सव प्रोग्राम होते हैं वहां पर भी हुड़ुक बजाया जाता है। तो कभी ना ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा इस हुड़ुक का कि उत्तराखंड में प्रयोग म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट हुड़ुक का निम्न में से किया जाता है। जागर कार्यों में प्रयोग किया जाता है, यस। प्रेरक प्रसंग में, युद्ध प्रेरकों में, यस। धार्मिक कार्यों में या कृषि कार्यों में इनका प्रयोग किया जाता है, इन चारों में। ठीक है, तो यहाँ से एक दो ऑप्शन देगा, एक दो ऑप्शन नहीं देगा, उनको याद रख सकते हैं। इन सभी में हुड़क का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, हुड़क एक प्रकार का चर्म वाद्य यंत्र है, थोड़ी देर पहले मैंने लिखा भी होगा आपको हुड़ुक, और इसमें चमड़ा यूज होता है। अभी तक तो हमने देखा था ढोल, उसमें अलग अलग साइड अलग अलग लग रहे थे, इसमें दोनों साइड बकरी की खाल का प्रयोग किया जाता है। अगर क्वेश्चन आएगा हुड़ुक बनाने में किसकी खाल का प्रयोग किया जाता था, तो बकरी की खाल का प्रयोग किया जाता था हुड़ुक बनाने में। ये वाला फैक्ट आप याद रख सकते हैं दोनों साइड। इसके अलावा इंपॉर्टेंट करके उत्तराखंड ग्रुप सी के पुराने पेपर अगर आप सॉल्व आउट नहीं करते तो ये तो गलत बात है भाई। अगर आपको तैयारी करनी तो आपको पुराने पेपर सॉल्व आउट करने चाहिए, और पुराने पेपर सॉल्व आउट आप करोगे तो हुड़क जो भी होता है ना, कुमाऊनी वाले अच्छे से जानते हैं, तो एक हुड़क से छोटा साइज होता है, मतलब उसका छोटा भाई, तो हुड़क से एक छोटा स्वरूप भाई होता है, या मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हुड़क का छोटा स्वरूप, तो उसका स्पेशल नाम है, समझ रहे हो आप, हुड़क का छोटा स्वरूप। जैसे हुड़क होता है ना, या हुड़की होता है, उसी से एक छोटा साइज होता है, उसके लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है, अब वो है साहित्य। ये उत्तराखंड के एग्जामों में आया हुआ क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, अगेन आएगा क्वेश्चन पेपर में कि हुड़के का या हुड़क का छोटा भाई क्या कहलाता है, या हुड़क का छोटा स्वरूप क्या कहलाता है, तो हुड़क का छोटा स्वरूप कहलाता है साहित्य। ये पॉइंट याद रख सकते हैं आप, अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है पेपर में, तो ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये चिपको आंदोलन को नेग्लेक्ट करना मैंने बता दिया। नेक्स्ट म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है, ये तो मेरे गढ़वाल में भी यूज होता है, ये है डौर थाली। गढ़वाल में, हमारे गढ़वाल में यूज होता है, मेरे गांव साइड डौर थाली। और इसका प्रयोग, इसका यूज कहाँ पे होता है, तो इसका यूज हम लोग करते हैं जागर कार्यों में। ठीक है, जागर कार्यों में जब देवी देवता नाचते हैं तो जगरी यही बजाता रहता है क्या, डौर थाली। और ये भी मैंने आपको पढ़ा रखा है, आपने कमेंट करके बताना है उत्तराखंड में जागर महाविद्यालय कहाँ है, उत्तराखंड जागर महाविद्यालय कहाँ है और किसके नाम से वो रन हो रहा है, यह मैंने आपको जिला सीरीज में पढ़ा रखा है, प्लीज कमेंट करके बताएं। तो डौर और थाली का प्रयोग किया जाता है जागर कार्यों में गढ़वाल क्षेत्र में। इसके बारे में क्या एक्स्ट्रा फैक्ट हम पढ़ सकते हैं, उनको पढ़ने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो डौर ये कैसा वाद्य यंत्र हो जाएगा डौर, तो ये तो चर्म वाद्य यंत्र हो जाएगा डौर। और थाली कैसा हो जाएगा, तो आपको पता है ये हो जाएगा धातु वाद्य यंत्र।
ठीक है, और क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड के जागर कार्यों में डौर थाली का प्रयोग किया जाता है। थाली किससे बनती है? मेटल से तो बनती है, तांबे की बनती है, कांसे की बनती है, ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा तो ध्यान रखना किस थाली का प्रयोग किया जाता है, कांसे की थाली का प्रयोग किया जाता है। ये फैक्ट इंपॉर्टेंट करके याद रखना कि उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में जागर कार्यों में किस थाली का प्रयोग किया जाता है, तांबे की थाली का, लोहे की थाली का, है ना, इस प्रकार क्वेश्चन आ जाएगा। तो कांसे की थाली का प्रयोग किया जाता है। और कांसा मेटल है तो एक ऐसा वाद्य यंत्र हो जाएगा धातु, और इसमें तो चमड़ा लगता है, चमर चर्म वाद्य यंत्र है, और चर्म को ही क्या बोला मैंने, अवनद्ध वाद्य यंत्र। और चमड़ा लगता है, चर्म लगता है, तो इसके दोनों साइड किसका लगता है, बकरी की खाल का प्रयोग किया जाता है। ये भी आप लिख देना, बकरी की खाल का प्रयोग। उसके बाद जो डोर है इसको बनाने के लिए किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, मतलब लकड़ी का एक खोखला तो बनाया जाएगा, जब लकड़ी का खोखला बनेगा किनारे किनारे तभी तो चमड़ा लगेगा। आपने देखा होगा डौर थाली जो गढ़ वाले होंगे तो उन्होंने देखा होगा, जैसे आपने ढोल ही पड़ा तो ढोल में साल की लकड़ी का प्रयोग कर रहे थे, उस साल की लकड़ी को पूरा खोखला बनाया जाओगा, काट काट के काट काट के छेनी है थोड़े से, अभी किनारे किनारे चमड़ा लगाया तभी तो ढोल बना। तो ऐसे ही दोस्त जो छोटा सा डोर बना रहे हैं उसको भी तो खोखला करना पड़ेगा, तभी तो दोनों तरफ से चमड़ा लगाएंगे, है कि नहीं है? इन चीज़ों को समझो आप। तो इसमें किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है ना, तो यार ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या जाता है, सांदण की लकड़ी का प्रयोग, सांदण की लकड़ी का इसमें क्या किया जाता है प्रयोग। मेरे को बहुत अच्छे से याद है जब हम गांव में खेतीबाड़ी करते थे, हल वगैरह लगाते थे, जब हम लोग भाई लोग, मैं तो छोटा था, मैं तो थोड़ा हेल्पर हेल्पर का ही काम करता था, बड़ा मतलब वैसे काम नहीं करता था, भाई लोग ही करते थे। तो सांदन की लकड़ी ना रेयरली मिलती है गाँव में, जंगल जाना पड़ता था सांदन के पेड़ के लिए, और सांदन के पेड़, सांदन की जो लकड़ी होती है बहुत मजबूत मानी जाती है गाँव में। और कृषि के हथियार हल वगैरह, निसुड़ वगैरह, जू वगैरह, लटूड़ वगैरह सब किससे बनते हैं, लकड़ी से बनते हैं। और जब ये लकड़ी से बनते हैं ना दोस्त, तो लकड़ी अगर नॉर्मल या कच्ची लकड़ी हम लगा देंगे दोस्त तो जल्दी खराब होगी, जल्दी टूटेगी। सांदन की लकड़ी बड़ी मजबूत होती थी, सांदन की लकड़ी मिलती नहीं थी। तो जंगल जंगल जाके सांदन का पेड़ ढूंढना और उससे औजार उजार बनाना बड़ा मुश्किल काम होता था। तो क्वेश्चन आ जाएगा ये डौर जो बनता है ना, क्योंकि वो डौर जो जगरी के पास है तो वो सालों साल तक चलता है ना, और लोग का लकड़ी लगा दी तो जल्दी टूट जाएगा। तो क्वेश्चन आएगा जागर कार्यों में प्रयुक्त डौर में किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, तो सांदन की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। चमड़े में किसका प्रयोग किया जाता है, बकरी की खाल का प्रयोग किया जाता है। अवनद्ध वाद्य यंत्र, इसके साथ जो थाली बनती है किसकी बनती है, कांसे की। और जागर महाविद्यालय कहाँ है, आपने कमेंट करके बताना है, इतना आपको क्लियर हो गया होगा, ध्यान रखेंगे। इस डौर के बारे में एक नोट करके पॉइंट लिखना है। आप मुख्यतः चर्म वाद्य यंत्र पढ़ेंगे ना, ढोल हो गया, दमाऊ हो गया, हुड़की हो गया, ये सारी चीजें लगभग लगभग चमड़े के वाद्य यंत्रों को मेनली गले में टांग के बजाया जाता है, ठीक है। वैसे तबला भी एक वाद्य यंत्र है, चमड़े का तबला, उसको भी जमीन में रखा रहता है, उसको भी गले में नहीं टांगते, मगर फिर भी किताब में ना नोट करके लिखा है, किताब की लैंग्वेज है क्योंकि पेपर किताब से बनता है, मैं ध्यान दे रहा हूँ इसलिए किताब की बातों पर ध्यान दें। एकमात्र चर्म वाद्य यंत्र, एकमात्र ऐसा वाद्य यंत्र, एकमात्र ऐसा चर्म वाद्य यंत्र जिसे गले में नहीं टांगा जाता, जिसे गले में नहीं टांगा जाता। ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा आपके पास कि ऐसा कौन सा चर्म वाद्य यंत्र है जिसको गले में नहीं टांगा जाता, तो वो डोर है। गढ़वाली जो होगा वो समझ रहा होगा, जागर जगरी जब जागर लगाता तो घुटनों के बीच फंसा के नहीं बजाता उसे, थाली वाला तो इधर बजाता रहता है और जगरी वाला अपने डोर को घुटनों के बीच फंसाता है तो घुटनों के बीच बजाता है। तो ध्यान रखें, एकमात्र ऐसा चर्म वाद्य यंत्र जिसे गले में नहीं टांगा जाता वो डोरी है, और इसे गले में नहीं टांगा जाता कैसे बजाया जाता है, घुटने के बीच फंसाकर, घुटने के बीच फंसाकर इसे बजाया जाता है, ठीक है। ये पॉइंट आप ध्यान रख सकते हैं। उत्तराखंड के एग्जाम निकालना है आपने तो छोटी छोटी बातों पर ही ध्यान देना है। आजकल उत्तराखंड के एग्जाम में कल्चर की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, ठीक है। बाकी लोग लोकोक्ति लोकोक्ति कर रहे हैं, कल से आपको लोकोक्तियों की क्लास भी मिल जाएगी, निस्फिक्र रहे, बेफिक्र रहे। अगला वाद्य यंत्र हम पढ़ने की कोशिश करते हैं और नेक्स्ट वाद्य यंत्र में आप अगली हेडिंग लिखिएगा, वो है मोछंग। मैंने थोड़ी देर पहले भी पढ़ाया था आपको मोछंग। मोछंग एक प्रकार का सुशीर वाद्य यंत्र है, मोछंग एक प्रकार का सुशीर वाद्य यंत्र है। और मोछंग में ये लिख लेना कि मोछंग वाद्य यंत्र को भेड़ पालकों द्वारा बजाया जाता है। उत्तराखंड के प्रीवियस एग्जाम देखोगे तो पेपरों में आ भी चुका, भेड़ पालकों के द्वारा बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र, भेड़ पालकों के द्वारा बजाया जाता है, भेड़ पालकों के द्वारा बजाए जाने वाला म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट वो है मोछंग म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट। ये वाला फैक्ट आप याद रख सकते हैं। तो भेड़ पालकों के द्वारा क्या बजाया जाता है, मोछंग बजाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा एक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंट और है, वो है मसक बीन। ये है मसक बीन। तो मसक बीन हमारे उत्तराखंड का नहीं था, अभी भी तुम देखते होंगे आर्मी के बैंड में मसक बीन शामिल है। और हमने देखा था आर्मी का कॉन्सेप्ट अंग्रेज लेके आए थे यहाँ। तो क्वेश्चन आएगा, चार म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट दे देगा आपको और क्वेश्चन देगा कि निम्न में से कौन सा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट यूरोपीय मूल का है। मतलब जो ये मसक बीन है ना, ये हमारा नहीं है। तो मूल रूप से ये कहाँ बजता था पहले, यूरोप में बजता था। और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है, यूरोप में भी एग्जैक्ट आपसे पूछेगा कहाँ, तो स्कॉटलैंड। तो क्वेश्चन आएगा कि मसक बीन कहाँ का म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है, ये स्कॉटलैंड का है। ये भले अभी वर्तमान में उत्तराखंड में देखने के लिए मिल जाता है, बट ये हमारा था नहीं, इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। ओके, अच्छा जी, एक लास्ट म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है, वो है सारंगी। अब यहाँ पे इसका फैक्ट क्या है, उत्तराखंड में, उत्तराखंड में नाच गायन करने वाली जाति, नाच गायन करने वाली, उत्तराखंड में नाच गायन करने वाली जाति कौन सी जाति है? पहले तो क्वेश्चन ये आ जाएगा दोस्त, आप क्या पढ़ रहे हो, क्वेश्चन ये आ जाएगा, बताओ जरा, आता है तुम्हें, इतनी दिन सालों से तैयारी कर रहे हो, उत्तराखंड में नाच गायन करने वाली जाति कौन सी थी? तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, वो आता है बद्दी और एक आता है मिरासी। उत्तराखंड में ये दो जातियां ऐसी थी कि ये लोग अपना पेट धार्मिक प्रो सॉरी सामाजिक या मनोरंजनात्मक प्रोग्रामों में नाच गाना करते थे। इन्हें नचाड़ बोलते थे गढ़वाली में। और रेंजर के पेपर में तो क्वेश्चन भी आ रखा था, गढ़वाल कुमाऊं में सुना भी होगा तुमने, कई बार हम कमेंट भी मारते छमना पातर, है ना, कि ये छमना पातर है। तो छमना पातर क्या है, ये ऑलरेडी पेपर में आ चुका है। तो छमना पातर क्या थी, कत्यूरियों की नृत्यांगनाएं थी, कत्यूरियों के टाइम पे नृत्यांगनाएं थी छमना पातर। कई बार हम बोलते ना, कोई लड़की टिप टॉप बन के घूमती रहती मॉडल टाइप की, तो हम बोलते छमना पातर आ गई, पापा की परी टाइप का ना। तो वो छमना पातर ऐसे नहीं बोलते थे पहले जमाने के लोग। तो छमना पातर कत्यूरियों के टाइम पे नृत्यांगनाएं थी, उनको छमना पातर कहा जाता था। तो पहले के जमाने में ना, अभी मैं तुम्हें जेनेटिक बताता हूँ, जो जेनेटिक चीज़ें होती है वो धीरे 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 करके डेवलप्ड होती है। अगर जैसे मैंने बायोलॉजी पढ़ी थी इलेवन ट्वेल्थ में, तो हमें ह्यूगो डी व्रीज का एक नियम बताया गया था, उत्परिवर्तनवाद का नियम। किसने इलेवन ट्वेल्थ पढ़ा होगा, क्योंकि मैंने तो पढ़ा था, तो हमें पढ़ाया गया था उत्परिवर्तनवाद का नियम, द फादर ऑफ उत्परिवर्तनवाद। अंग्रेजी में तो ना जाने क्या बोलते हैं, हिंदी में इसका इतना मुश्किल नाम है उत्परिवर्तनवाद। तो वहाँ पे पढ़ा था सांप पे पहले पाँव होते थे, ध्यान रखना, उसको बिलों में घुसने में दिक्कत होती थी, उसके धीरे धीरे पाँव का कोई यूज़ नहीं था, पाँव ही नहीं होते उस पर। फिर कहते थे जिराफ पहले बकरी के जैसे था, और जिराफ की मुंडी धीरे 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 करके लंबी हो गई, क्योंकि रेगिस्तान में रहता था, ऊंचे ऊंचे पेड़ उसे खाने पड़ते थे, तो उसकी मुंडी ऐसी ऐसी हो गई। धीरे धीरे परिवर्तन होते। कहते हम पे कभी पूंछ हुआ करती थी, और अभी मनुष्य पे पूंछ का कोई काम नहीं है। जानवर पे तो पूंछ मच्छी मक्खर भगाते हैं, हम मच्छी <clears throat> मच्छर मक्खी ऐसी भगा देते हाथ से, पूंछ का कोई यूज़ नहीं होता, तो पूंछ नहीं हुआ। आने वाले समय में हम पे ये कान भी नहीं होंगे शायद से, फिर ये माइक ना जाने कहाँ अटकेगा, चश्मा ना जाने कहाँ अटकेगा, तो इसका भी ज़्यादा यूज़ नहीं है कान के बाहर का जो ये है, बाहर का ये, क्योंकि हर एक जानवर अपने कान हिला देता है और हम अपने कान हिला भी नहीं सकते, ये ऐसे ही रहते हैं, तो इस कानों का कुछ मतलब नहीं है, फालतू में इन पर ठंड जी लगती रहती है, तो शायद कान भी ना हो हम पे। बालों का भी ज़्यादा यूज नहीं रहा शरीर शरीर में, तो मेरी ऐसे करने की आदत भी दूर हो जाएगी। मैं बार बार ऐसे करता रहता हूँ ना, मुझे अपने बालों से बहुत प्रेम है, बट मेरे बाल बहुत ख़राब है, घुंघराले हो जाते हैं, तब मुझे गुस्सा आता है। तो धीरे धीरे ये बाल भी नहीं होंगे, ऐसा भी कहा जाता है। इसे बोलते उत्परिवर्तनवाद का नियम। धीरे धीरे चीजें बदलती है। ये कहानी ज्यादा बता दी मैंने। तो पहले ना उत्तराखंड में स्पेशल जाति होती तो नाच गाना करती है। अभी भी तुमने देखा होगा गांव की कोई लड़की होगी, गांव का कोई लड़का होगा, अगर वो शहरों में आता है तो स्पेशल जल्दी खुलता नहीं है, डीजे में अगर डांस भी हो रहा हो तो नाचता नहीं है, क्योंकि गाँव के लोग शर्माते हैं अभी भी देखना। खैर अभी तो सब लोग मॉडर्न हो गए, लोग शर्माने वाला कॉन्सेप्ट ही गायब हो गया धरती से, बट फिर भी गांव के लोगों में भी थोड़ा बहुत लाज लज्जा शर्माहट बची हुई है। तुमने देखा होगा प्रैक्टिकली कि गांव के लोग ऐसे ओपनली डांस करना जाना होगा, पब पुब में जाना होगा, गांव के लड़के को कोई पब लेके चले गए, ही ही हू करता रहेगा, कहाँ जाना, शर्माते ही रहेगा, वो नहीं करेगा। और शहर के लोगों के लिए पब वब जाना, पार्टी वार्टी में जाना नॉर्मल सी बात है। तो गाँव में पहले नाच गाना नहीं करते थे, तो नाच गाना करने वाली एक स्पेशल जाति थी, समझ गए होंगे आप। तो उनका नाम था बद्दी और मिरासी। तो ये गांव-गांव में नचाड़ बुलाए जाते थे, ये लोग नाचते थे। कोई अमीर आदमी होता था ना, जैसे आजकल अमीर आदमी होता है तो गांव में खतरनाक पार्टी करा देता है, डीजे डूजे खतरनाक बुला देता है, ऐसा ऐसा डीजे डूजे बजा देता है। मगर पहले के ज़माने में जो थोकदार वगैरह होते थे, अमीर होते थे, तो अपने घर के महोत्सवों में स्पेशल नाचने वाले बुलाते तो गांव में भीड़ लगी रहती थी कि नाचने वाले बुला रखे थे, ये लोग मनोरंजन करते थे नाच नाच के लोगों का, है ना। आइटम नंबर्स होते हैं ना जैसे बॉलीवुड की फिल्मों में, ठीक है। तुमने देखा अंबानी के लड़के की शादी हुई थी तो बॉलीवुड के जितने हीरो हीरोइन थे वो नाच रहे थे, यहाँ तक सलमान खान डांस कर रहा था शायद से वहाँ। तो बोला भी था कि पैसा हो तो किसी को भी नचा सकते हैं। तो अंबानी के बेटे की शादी थी या बेटी की बेटी की शादी शायद से, उसके बे, बेटी की शादी थी, तो वहाँ पे बॉलीवुड के जितने हीरो हीरोइन थे सब नाच रहे थे। देखना तुमने देखी होगी ये खबर। तो क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड में नाच गायन करने वाली जाति का नाम क्या है? बद्दी और मिरासी जाति। और यही दोनों जातियां जब डांस वांस करने के लिए आते थे तो सारंगी नामक वाद्य यंत्र बजाते थे, सारंगी नामक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजाते थे। तो क्वेश्चन आएगा उत्तराखंड की कौन सी जनजाति सारंगी नामक वाद्य यंत्र बजाती थी? तो आप बोलोगे बद्दी और मिरासी। या क्वेश्चन ऐसा भी आ जाएगा दोस्त कि उत्तराखंड में नाच गायन करने वाली जाति का नाम क्या था? बद्दी और मिरासी। ठीक है, अभी समझ में आया। एग्जाम्पल ज़्यादा डीप या ज़्यादा बड़े बड़े दे देता हूँ मैं शायद से, सॉरी, इसलिए क्लास लंबी हो जाती है, माफ़ी चाहना, बट मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि चीज़ों को ऐसे एग्जाम्पलों से समझाया जाए जिनको तुम रिलेट कर पाओ, और जिन चीज़ों को तुम रिलेट करते हो हमेशा के लिए परमानेंट सेव हो जाएगा, ये गारंटी रहे। तो प्लीज़ जो भी मैं पढ़ाता हूँ, जो भी मैं समझाता हूँ, जो भी मैं कहानियाँ सुनाता हूँ, भले आपने पहले भी पढ़ा होगा ये टॉपिक, एक बार प्लीज़ दस पंद्रह मिनट निकाल के सुन लीजिएगा। इन कहानियों को, इन चीज़ों को रिलेट करोगे तो चीज़ें आपको ज़्यादा याद होगी, आपके भविष्य के लिए अच्छा रहेगा। ठीक है, तो धन्यवाद। आज की एक छोटी सी क्लास थी, टॉपिक पूरा कंप्लीट हो गया उत्तराखंड के वाद्य यंत्र। अब कोई क्वेश्चन आपका यहाँ से गलत नहीं जाएगा अगर आपने सारी चीज़ें नोट डाउन कर ली, और इससे बाहर भी नहीं आएगा, गारंटेड है। ठीक है, पढ़ो ऐसा कि पढ़ा सको, हमेशा से मेरा यही लॉजिक रखा, ध्यान से पढ़ो। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ दो चार लोगों को इसको थोड़ा फैला दो यार, हो सके तो अपने व्हाट्सएप पे भी लगा दो, दो चार बच्चे मुझे ऑनलाइन मिले और वो मेरा इस लिंक को व्हाट्सएप पे भी लगाते, बड़ी खुशी होती कि वो भी चाहते कि थोड़ा फेमस हो जाए हम, या थोड़ा सा प्रचार हो जाए, अपनी तरफ से वो भी कोशिश करते, बाकी कुछ तो मांगा नहीं है, मगर दो चार लोगों को तुम वीडियो पहुंचा सकते हो जिससे हमारा भला हो और चैनल थोड़ा ग्रो हो जाएगा। चैनल ग्रो हो जाएगा तो और बेहतर तरीके से और अच्छी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेगी। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, पढ़ेंगे उत्तराखंड की संस्कृति को अच्छे से, जिससे कि हमारा कल्चर था कैसा उससे हम जान पाए। धन्यवाद।